जी हाँ, NCC 56 special entry schemes के फॉर्म आ चुके हैं। इन फॉर्म्स का उन सभी कैंडिडेट्स को बेसब्री से इंतजार रहता है जिन्होंने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली है और NCC सी सर्टिफिकेट होल्ड करते हैं। इस वीडियो में I will inform you कौन लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, क्या इसके लिए डेट्स हैं, प्लस वैकेंसीज के बारे में भी इस पर बात की जाएगी। सबसे पहले डेट्स पर बात की जाए तो ये 8 जनवरी 2024 से लेकर के 6 फरवरी 2024 तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं आप। जी हां, 6 फरवरी 2024 शाम 3 बजे तक का आपके पास समय होगा। इसमें 50 वैकेंसीज बॉयज के लिए हैं और 5 वैकेंसीज गर्ल्स के लिए हैं। बॉयज में 50 में से 45 वैकेंसीज जनरल कैंडिडेट्स के लिए है जिन्होंने ग्रेजुएशन 50% के एग्रीगेट मार्क्स के साथ पूरी की होगी और NCC सी सर्टिफिकेट में ए या बी ग्रेड होल्ड करते होंगे। वहीं पर 50 कैंडिडेट्स में से अगर आप देखें तो 45 जनरल के लिए है, तो 5 vacancies ward of battle casualties के लिए निर्धारित की गई हैं। वार्ड ऑफ बैटल कैजुअलिटीज के बारे में अगर आप बात करें तो ये वो आश्रित या ये वो अविवाहित बच्चे हैं जिनके लिए, जिनके पेरेंट्स, जिनके फादर लड़ाई के दौरान इंजरीज के चलते एक्शन में शहीद हुए हैं, इस देश के प्रति उन्होंने अपनी जान निछावर की है। इसके अलावा जिन पेरेंट्स को या किसी सर्विंग पर्सनल को अगर बैटल में या किसी ऑपरेशन में मिसिंग पाया जाता है तो वो भी इसी के अंतर्गत आते हैं। तो जिनके पेरेंट्स मिसिंग में आ गए वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं under ward of battle casualties category के। गर्ल्स के लिए ये वैकेंसीज 5 हैं, जिसमें से 4 जनरल के लिए है और एक vacancy ward of battle casualties के लिए है। यह भी ध्यान रखें कि जहां सामान्य कैंडिडेट्स को सी सर्टिफिकेट विद ए और बी ग्रेड हासिल करना जरूरी है, वहां पर वार्ड ऑफ बैटल कैजुअलिटीज के लिए NCC सी सर्टिफिकेट मैंडेटरी नहीं रखा गया है। आपके पास अगर NCC सी सर्टिफिकेट नहीं भी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं वार्ड ऑफ बैटल कैजुअलिटीज के अंतर्गत इसी फॉर्म में।
अब इसको अप्लाई करने के लिए एजुकेशन तो क्लियर हो गई, डेट ऑफ बर्थ या उम्र को अगर आप देखें तो 19 से 25 साल के बीच के कैंडिडेट्स इसको अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि जिन कैंडिडेट्स का डेट ऑफ बर्थ 2 जुलाई 1999, सेकेंड ऑफ जुलाई 1999 और 2 जुलाई 2005 यानी कि सेकेंड ऑफ जुलाई 2005 के बीच में है, वो कैंडिडेट्स इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के लिए join Indian army dot N I C dot in पर आप जाएंगे, वहां पर इस फॉर्म को आप भरेंगे और जब आपका पूरा फॉर्म सबमिट हो जाएगा तो 30 मिनट के बाद आपको एक रोल नंबर मिलेगा। उस रोल नंबर के साथ उस कॉपी के दो प्रिंट आउट ले लीजिएगा जो आपको लास्ट तक सुरक्षित रखने होंगे। उम्मीद करता हूं आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। हाँ, ये जरूर है कि पिछले कुछ दिनों में ऐसा देखा गया है कि जब डेट सिलेक्शन लिंक्स आती हैं तब बच्चों के पास उतना समय नहीं रह जाता है कि वो कहीं बाहर निकल करके अपनी तैयारी सुनिश्चित कर पाएं। इसके लिए फॉर्म भरने के साथ ही अभी से तैयारी शुरू करिएगा, क्योंकि इसकी जो एसएसबी है वो जून जुलाई के बीच में आने वाली है और आपके पास अभी समय है तैयारी करने के लिए। Trishul Defence Academy एक बेहतर विकल्प है, जहां पर ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों बैचेज हैं। ऑफलाइन में 14 डेज ऑब्लिक 21 डेज का एक फुल प्रोग्राम है, जहां पर इन हाउस जीटीओ ग्राउंड, हूबहू साइकोलॉजिकल टेस्ट की प्रैक्टिस और इंडिविजुअल असेसमेंट, कर्नल पंकज मल्होत्रा जो कि ex deputy president selection board Allahabad और भोपाल रह चुके हैं, आप उनके साथ पर्सनल इंटरव्यू का एक वैसे का वैसा ही एक्सपीरियंस ले सकते हैं। तो सभी कैंडिडेट्स के पास सुधार करने का एक बेहतर मौका होगा। आप जल्दी से फॉर्म अप्लाई करें और ऑफलाइन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। यदि किसी कैंडिडेट को ऑफलाइन बैच ज्वाइन करने में दिक्कत आ रही है तो वो ऑनलाइन भी ये क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिए वैलिडिटी 6 महीने रखी जाती है। आपके पास उससे कम समय होगा, आप बड़ी आसानी से उस कोर्स को वहां पर पूरा कर सकते हैं। तो देरी नहीं करना है, जल्दी से जल्दी फॉर्म अप्लाई करें और कांटेक्ट करें Trishul Defence Academy Allahabad. Wish you very good luck, stay fit, stay healthy.
जहां बनते हैं देश के गौरव। इंडिया का एकमात्र ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट जहां कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले डिफेंस एग्जाम के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें Trishul Defence Academy.